टेक्स्ट फॉर्मूला, जी हाँ, टेक्स्ट फॉर्मूला या टेक्स्ट data की कैलकुलेशन आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है। नमस्कार दोस्तों, मैं Sujeet Kumar I P Tex school से हमारी टैबलू की इस वीडियो tutorial में आपके साथ स्वागत करता हूं। और हम अभी तक की वीडियोस में if conditions के फॉर्मूले, मतलब कि लॉजिकल जो फॉर्मूले थे वो सारे फॉर्मूले अभी तक की वीडियोस में आपके साथ हम सीखे हैं। अब जो अगला टॉपिक हमारा आता है वो आता है टेक्स्ट कैटेगरी के फॉर्मूलेज। तो सबसे पहले हम आपको फॉर्मूले लिस्ट में उसको दिखाते हैं कि क्या क्या फॉर्मूले इस कैटेगरी में हम सीखेंगे। तो आपको जो है इसकी गूगल पे इसका लिस्ट मिल जाता है। टैबलू सर्च करेंगे, Tableau function list by category, alphabetically alphabetically आ गया ना यहाँ पे, और नीचे आएंगे तो यहाँ कैटेगरी वाइज आपको दिख जाएगा। वो टैबलू की साइड से ही आ रहा है। तो ये कैटेगरी वाइज है। तो हमने लास्ट कुछ वीडियोज में लॉजिकल फंक्शन को पढ़ा था क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। अब हम बात कर रहे हैं स्ट्रिंग फंक्शंस की। स्ट्रिंग फंक्शन जो कि हम यूज करते हैं किसी एक करेक्टर के ऊपर। तो चलिए सबसे पहले हम एक data ओपन करते हैं टैबलू में Excel से। Excel से नहीं, नोटपैड से। मेरे पास एक data है नोटपैड में, क्योंकि Excel से तो मैं हर हर क्लासेस में Excel से ही कर रहा हूँ। तो इस बार मैं सोच रहा हूँ कि आ, हम टेक्स्ट फाइल नोटपैड के data लेते हैं। आ, मैं आता हूँ वेस में, यूजर्स, डेल, और यहाँ हमारे पास है एक मिनट, लोकेशंस, डेस्कटॉप, एम एफ, इसमें ए रहा आपका। थोड़ा बड़ा फाइल है तो थोड़ा सा टाइम कंज्यूम करेगा, थोड़ा पेशेंस रखिए। कभी कभी अपडेट नहीं होता है तो अपडेट now पे क्लिक करेंगे तो अपडेट हो जाएगा data. आ गया। अब इसमें एक चीज देखिए, मैं थोड़ा इसको बड़ा करता हूँ। ये मेरे पास आईडी है, सैप कोड है। तो सैप कोड में जैसे टी ट्वेल्व आप टी डैश ट्वेल्व दिख रहा है, ओ एच ओ जी। तो मुझे इसमें से कुछ चीजें अलग करनी है कि मुझे रिपोर्ट में चाहिए होगा। मैं काउंट वगैरह में रिपोर्ट में लगाना देख काउंट लगाना चाहता हूँ। जैसे कि ये जो ओ एच है ये हमारे जो वेंडर है उस वेंडर का कोड है, और जो टी ट्वेल्व टी ट्वेंटी ये हमारे साइट, जिस साइट के थ्रू सेल हुआ है उसका कोड है। तो मुझे साइट वाइज, मुझे आ, क्या बोलते हैं डीलर वाइज हमें अलग करना है। तो हमें पहले क्या करना है कि लास्ट से मुझे इसमें से लास्ट में मुझे यहाँ से डीलर का ये क्या बोलते हैं वेबसाइट का कोड निकालना है। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, क्रिएटेड कैलकुलेटेड फील्ड, और यहाँ पे हम बोलते हैं साइट, और यहाँ हम देते हैं सैप की, यहाँ देते हैं हम फॉर्मूला इसकी लेफ्ट की, तो मुझे लेफ्ट से अलग करना है तो लेफ्ट, और लेफ्ट में हमने स्ट्रिंग सेलेक्ट किया सैप ऑब्जेक्ट की, और मुझे कितना डिजिट चाहिए लेफ्ट से, तो one two three three digit three digit चाहिए, तो थ्री को सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया, कैलकुलेशन वैलिड आ गया, then apply. तो ये ओके, ये अपडेट now पे क्लिक कीजिए। थोड़ा सा बड़ा data है, इसे बार बार अपडेट करने के लिए बोल रहा है। तो ये आपको सबका टी ट्वेल्व आपका थ्री आ गया, बट थ्री नहीं, मुझे यहाँ पे चार डिजिट, डैश भी तो है ना, चार डिजिट चाहिए मुझे इसमें। तो मैं इसको एडिट करता हूँ। किसी भी फॉर्मूला को आप इस तरह से एडिट कर सकते हो। इसमें थ्री को मुझे फोर करना होगा, फोर कर दिया, यहाँ पे वैलिड आ गया, then okay. तो यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कीजिए, यहाँ देखिए टी ट्वेल्व आ गया। अब मुझे इसमें से मुझे डीलर कोड चाहिए होगा, जो डीलर है जिसने सेल किया है। तो मैं इसी में क्रिएट कैलकुलेटेड फील्ड और यहाँ पे हम डीलर कोड का नया बनाते हैं, और डीलर कोड के लिए फिर यहाँ पे हम देते हैं MID का फॉर्मूला, क्योंकि मुझे इसको बीच में से निकालना है। तो किस में से निकालना है, तो यहाँ पे दे दिया सैप की, ओके। MID स्टार्ट कहाँ से है, तो यहाँ पे हमने बोला second dash one two three four five से स्टार्ट है। तो फाइव के बाद कितना डिजिट लेना है, तो हमने बोला दो डिजिट लेना है, तो दो डिजिट हमने यहाँ पे लिख दिया, then apply then okay. अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मुझे यहाँ पे तो पता है, अब एक मिनट, फाइव नहीं सिक्स होगा, मैं यहाँ पे थोड़ा सा गलती कर गया, काउंट करने में गलती हो गया, फॉर्मूला तो मैं ठीक लगाया है, मैं यहाँ पे फाइव की जगह पे सिक्स करना पड़ेगा हमें, तो सिक्स से हमें स्टार्ट करना, अप्लाई एंड ओके अपडेट।
यहाँ पे सिक्स जो है डिलीट आ गया। अब कुछ लोग बोलेंगे कि मेरे पास तो पता है कि चलो डैश वगैरह है, बट जिसके पास पता नहीं होगा वो कैसे करेगा। तो उसके लिए भी हमारे पास है, मतलब कि लोकेशन ये क्या बोलते हैं ऑप्शंस है, वो हम फाइंड वगैरह का फॉर्म, फाइंड नेक्स्ट वगैरह का फॉर्मूला लगाएंगे और हम आपको अगले वीडियो में उसको एक्सप्लेन करेंगे। अभी आपने देखा MID का फॉर्मूला और लेफ्ट का फॉर्मूला। अब इसमें अगला ऑप्शन जो आता है वो देखते हैं। अब अगला ऑप्शन जो आता है वो आता है राइट का। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे साइट कोड ही लगाया है, जिसमें जब टी ट्वेल्व है, twelve is the our server. So I just मैं यहाँ पे सर्वर कोड अलग करना चाहता हूँ, तो क्रिएट कैलकुलेटेड फील्ड और यहाँ पे हमने सर्वर कर दिया, सर्वर, और यहाँ हमने क्या किया, कॉमा लगाया राइट का, राइट, और यहाँ पे हमने बोल दिया साइट कोड, साइट कोड, और हमने बोला कि मुझे राइट से दो डिजिट लेने हैं, तो जो नंबर्स हैं वो नंबर्स ये अलग कर देगा। एंड ओके, data काफी बड़ा है, इसे बार बार आपको अपडेट यहाँ पे करना पड़ेगा, एवरी टाइम आपको अपडेट करना पड़ेगा। ट्वेल्व आ गया। अब यहाँ पे एक अगला ऑप्शन आता है जो हमारा ग्लोबल आईडी है, इसका एक लेंथ फिक्स है। तो मुझे ये देखना है कि कहीं पे गलती तो नहीं हुई है, इसकी लेंथ कम ज्यादा तो नहीं हुआ है। तो सबसे पहले मुझे इसकी लेंथ को काउंट करना है। तो कैरी फॉर्म में मैं यहाँ पे लेन का फॉर्मूला लेन डाल ऊपर डाल देता हूँ और यहाँ पे हम लेन का फॉर्मूला लगाते हैं, len formula global I D, and हमने यहाँ पे ब्रैकेट को क्लोज किया, then apply, then okay, update कीजिए। यहाँ पे सबके लेन आ गए। अब अड़तीस है, आपको ये चेक करना है कोई अड़तीस से कम ज्यादा तो नहीं है। तो आपको मैंने बताया था कि इसमें हम लॉजिकल ऑपरेटर लगा सकते हैं। तो that is equal to thirty eight, simple equal लगा देते हैं ऑपरेटर। अब यहाँ पे ट्रू एंड फॉल्स आ जाएगा। आप यहाँ फिल्टर करके भी देख सकते हैं कि कौन सा, यहाँ पे फिल्टर करके भी देख सकते हैं कि कौन सा क्या है, या फिर अपने data पे जाके देख सकते हैं। तो ये जो है हमारा, हमने आज जो फॉर्मूले डिस्कस किए, लेफ्ट, राइट, MID और लेन, चार फॉर्मूले अभी आपके साथ डिस्कस किए, बट बेसिक। अब इसकी प्रैक्टिस आप कर लें, फिर इसमें जो Tricks लगता है कि भाई डैश नहीं है तो क्या होगा, मुझे आइडिया नहीं है कितना डिजिट लेना है, मुझे डैश से पहले लेना है, डैश के बाद लेना है, या फिर कुछ चीज को रिप्लेस करना है, इन सब फॉर्मूले के बारे में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे अगली वीडियो में।
और आप लोगों को बताना था कि मेरा नया मोबाइल ऐप लॉन्च हुआ है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, देख लीजिए। वहां पे भी मेरी टैबलू के कोर्सेज कुछ दिनों में आने वाली है और जो ऐप डाउनलोड करके रखेगा तो उसको नोटिफिकेशन आ जाएगी कि मेरा ऐप पे मेरा टैबलू का कोर्स आ गया है और फर्स्ट फाइव एनरोल करने वाले को मैं अच्छा खासा डिस्काउंट देने वाला हूँ। तो फटाफट मेरे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए नीचे लिंक से। Thank you.